दोनों कप्तान मैच रेफरी के साथ टॉस के लिए तैयार।
टेल्स मांगा है और टेल्स ही है। चलिए चलते हैं, बल्लेबाज तैयार है इस पारी की पहली गेंद खेलने के लिए।
खतरनाक गेंद और सीधा बल्लेबाज के शरीर पे लगी।
ये बहुत ही कठिन फील्ड है गेंदबाजी करने के लिए। गेंदबाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी।
बिल्कुल चकमा खा गए वहां रन रेट बढ़ाने की कोशिश में।
इनकी फील्ड प्लेसमेंट तो मानो फील्डिंग नहीं चक्रव्यूह रचा रखी है।
ये शॉट गया हवा में और गैप में भी गया। अब पता नहीं भैया ये गेंद कहां जाएगी।
खूबसूरत शॉट और चार रन। गेंदबाज के छक्के छुड़ाते हुए बॉल सीधे बाउंड्री रेखा के उस पार। ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ऑफ his life. वाह क्या बात है।
और चूक गए इस बार।
निराश लग रहे हैं वहां। मेरी माने तो अपने आप को खुशकिस्मत समझें जो अब भी क्रीज पे ही खड़े हैं।
ये बहुत ढीला शॉट था, गेंद की दिशा पकड़ नहीं पाए।
दूसरी ओवर की शुरुआत यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है। बल्लेबाज अपनी पहली गेंद की तैयारी करते हुए।
ओह, ये बॉल तो लगी होगी उनको।
फील्डर है कवर पर। आला गेंद, किनारा लगा बल्ले का।
ये हैं जो बाउंड्री से इश्क फरमाते हैं, ये बात विपक्षी टीम को बखूबी मालूम है। गेंदबाज कुछ अलग करने का प्रयास कर रहे हैं, वाइड डाल बैठे। जब ज्यादा फील्डर्स बाउंड्री की रक्षा कर रहे हो ना, तो बल्लेबाज को सिंगल्स तोहफे के रूप में मिलते हैं।
फिजियो को बुलाने की आवश्यकता हो सकती है, बैट्समैन घायल।
जिस तरह आजकल स्पिनर की धुलाई करते हैं ये, क्या लगता है आपको कितने छक्के मारेंगे इस ओवर में? पूरी तरह चूके वहां, गेंद को बिल्कुल भी पढ़ नहीं पाए थे।
ये शॉर्ट बॉल का एक और टीका लगाया, काफी जोर से लगी है। इस पारी की आखिरी गेंद आती हुई। बड़े शॉट के लिए गए और बड़ा शॉट मार भी दिया, तूफानी छक्का। पहली पारी की समाप्ति, लक्ष्य सामने है और सलामी बल्लेबाज पवेलियन की ओर जाते हुए रनों का पीछा करने की पूरी तैयारी।
विकेट संभाल के खेलना होगा यहाँ।
काफी रोचक फील्ड लगाई है कप्तान ने।
ओह, ऐसा लगता है गेंद को देखा ही नहीं वहां पे।
अपनी गेंदबाजी और क्षेत्र रक्षण से बल्लेबाज को एक एक रन के लिए संघर्ष करा रहे हैं। बहुत बढ़िया कप्तानी।
उठा के खेल दिया है, गैप में गई और ये बेहतरीन चौका। ये एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं। चलिए देखते हैं अगली गेंद कहां मारेंगे।
ओ, अति उत्तम गेंद।
निराश लग रहे हैं वहां। मेरी माने तो अपने आप को खुशकिस्मत समझें जो अब भी क्रीज पे ही खड़े हैं।
ये सही ढंग से नहीं खेला है और फील्डर पकड़ लेंगे इसको। एक लंबा रास्ता तय कर रहे हैं पवेलियन की ओर जाते हुए। बल्लेबाज नई गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तैयार।
ये तो आउट होगा ही, लिख के ले लीजिए।
बहुत ही निराश लग रहे हैं।
ये बहुत ही कठिन फील्ड है गेंदबाजी करने के लिए। गेंदबाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी।
बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर not out देते हुए। और दूसरे छोर पे भी तेज गेंदबाज को ही लाया जा रहा है। पावर प्ले की समाप्ति और अब फील्डिंग टीम दो से अधिक फील्डर्स को सर्कल के बाहर रख सकते हैं।
बढ़िया टाइमिंग, एक रन आसानी से पूरी की जा सकती है और बल्लेबाज दो रन का कॉल देते हुए। बहुत ही बढ़िया तालमेल दोनों बल्लेबाजों के बीच में, अच्छी रनिंग बिटवीन the wickets.
जबरदस्त गेंदबाजी और एक आला कैच।
बल्लेबाज अपनी पहली गेंद की तैयारी करते हुए।
ये सही ढंग से नहीं खेला है और फील्डर पकड़ लेंगे इसको।
क्या मैच देखने का अवसर प्राप्त हुआ है आज। स्टेडियम खचाखच भरी हुई और मैच अपने आखिरी ओवर तक जाती हुई।
गेंदबाज बल्लेबाज के दिमाग को पढ़ रहा है और उनकी योजनाओं पर पानी फेरे जा रहा है।
बहुत ही भाग्यशाली रहे वहां, मिस कर गए। बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी।
मौजूदा रन रेट को देखते हुए बल्लेबाज अपने रूप बदल रहे हैं।
पूरी तरह मिस किया वहां।
Let's congratulate our man of the match and catch him for a few words.
Um, I felt I was in top form today, and I'm really glad I could contribute towards the team.